ऊर्जा बनाने के लिए कहीं सोलर पैनल का इस्तेमाल होता है तो कहीं Windmills का। नए जमाने की इतनी बड़ी बड़ी और मॉडर्न Windmills के आने से पहले भी पवन चक्कियां हुआ करती थी, जिनका इस्तेमाल गेहूं पीसने या फिर पानी सींचने के लिए किया जाता था। हॉलैंड को दुनिया भर में अपनी इन पुरानी पवन चक्कियों के लिए जाना जाता है, लेकिन अब इन्हें चलाने वाले लोग ही नहीं रहे, इसलिए ज्यादातर चक्कियां तो बस सजावट के तौर पर रह गई हैं। पर कुछ युवा हैं जो इनकी ट्रेनिंग में रुचि दिखा रहे हैं।
वीकेंड में जब बाकी साथी फुटबॉल का मैच देखते हैं या पार्टी करते हैं, तब कोएन हाईकॉप यहाँ पवन चक्की का काम सीखने आते हैं। 16 साल के कोएन यहाँ चक्की चलाने की ट्रेनिंग ले रहे हैं। हेंक डेमॉइट इनकी ट्रेनिंग करा रहे हैं इस 130 साल पुरानी पवन चक्की में। यहाँ का रूटीन तो कोएन सीख ही चुके हैं। सबसे पहले झंडा लगाया जाता है। इसका मतलब होता है कि चक्की चलाने वाला अंदर आ गया है। इसके बाद चक्की के व्हील की ऑयलिंग की जाती है। आज भी सब कुछ वैसे ही किया जाता है जैसे सदियों से हो रहा है।
Uh, wel leuk.
मेरे दोस्तों को ये अच्छा लगता है जो मैं यहाँ कर रहा हूँ, लेकिन उन्हें ठीक से काम समझ में नहीं आता।
Alleen ja, uh, het is natuurlijk moeilijk omdat niet iedereen hier hobby is. Uh, je, je moet het niet vervelen en
जब मैं समझाने लगता हूँ तो वो बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं।
ja.
ये पुरानी पवन चक्कियां हॉलैंड की पहचान हैं। देश भर में एक हजार ऐसी Windmills हैं और लगभग सब आज भी चल रही हैं। ऐसा भी नहीं कि इन्हें सिर्फ पर्यटकों को खींचने के लिए ही इस्तेमाल किया जाता हो। ये आज भी अनाज पीसने का काम करती हैं, इनसे पानी भी सींचा जाता है। लेकिन अब चक्की चलाने वालों की कमी होने लगी है। हेंक डेमॉइट की उम्र 70 साल है।
Het zijn meestal, wat ik al zei, oude mensen.
आजकल तो बस रिटायर हो चुके लोग ही इसमें रुचि दिखाते हैं। अभी तो चक्कियाँ चल रही हैं, लेकिन 10, 15 या 20 साल में बड़ी दिक्कत आने वाली है।
En dat, dat is echt een probleem. Hè. Nu nog niet zoveel, maar over 10 of 15 of 25 jaar, ja, dan is er echt een probleem.
खुद हॉलैंड के लोगों को लगता है कि ये चक्कियां बस दिखावा हैं, क्योंकि अब तो बाजार में मशीन से पिसा आटा ही मिलता है।
हमें तो पता ही नहीं है कि वहाँ जाकर आप आटा भी खरीद सकते हैं।
बाजार से सहूलियत होती है, लेकिन क्या पता चक्की के आटे का स्वाद बेहतर हो।
गेहूं हो, जौ या ज्वार, लेन लागरवेर्फ की चक्की में सब पिसता है और आइस्टरविक शहर की बेकरियों को बेचा जाता है।
En dat noemen wij als molenaar de molensteen zing.
हमारे यहाँ तो कहा जाता है कि जब चक्की के पत्थर गाने लगें और जब आटा मुलायम महसूस हो तो समझो क्वालिटी बेहतरीन है।
En wat we ook doen is we voelen met de hand naar het meel. En als dat een beetje zacht en een beetje ja, zanderig is, niet te zanderig, maar iets zandig, dan is de kwaliteit goed.
और पर्यटकों को भी पत्थरों के गाने की आवाज सुनने का मौका मिलता है। ये ग्रुप स्पेन से यहाँ आया है।
हम यहाँ इसलिए आए हैं क्योंकि हर कोई कहता रहता है कि हॉलैंड पवन चक्कियों से भरा हुआ है।
ये पवन चक्कियां यहीं बनी रहेंगी, ये तो तय है, लेकिन क्या भविष्य में भी बेकरियों को यहाँ से आटा मिला करेगा? क्या आगे चलकर भी क्वेन जैसे युवा चक्की चलाना सीखना चाहेंगे?
Dat ligt op de veld.
इस सवाल का जवाब अगली पीढ़ी को देना है।